जय हिंद दोस्तों। 25 अप्रैल को ही कोटक महिंद्रा बैंक के कई सेवाओं पर आरबीआई ने रोक लगा दिया है। इसको लेकर कोटक महिंद्रा बैंक के जितने भी खाता धारक हैं वो बहुत ही घबराए हुए हैं। बहुत लोग डरे हुए हैं कि कोटक महिंद्रा बैंक का होगा क्या, कहीं कोटक महिंद्रा बैंक भी यस बैंक वाला हाल ना हो जाए, लोगों का पैसा ना फंस जाए, कहीं पैसा निकालने के लिए कोई लिमिट तय ना कर दिया जाए कि इतना ही पैसा आप अपना निकाल सकते हैं। इसको लेकर बहुत सारे लोगों में अफरा तफरी है। बहुत सारे लोग तो ऐसा कर रहे हैं कि कोटक महिंद्रा बैंक से अपना बैलेंस निकाल ले रहे हैं, अपना खाता खाली कर रहे हैं, एफडी तुड़वा रहे हैं। मतलब ऐसा हो गया हुआ है कि मैं आपको बता दूं कि कोटक महिंद्रा बैंक का जो शेयर है वो लगभग एक दिन में ही बारह परसेंट से भी नीचे गिर चुका है। तो ये बुरी स्थिति होती जा रही है। लेकिन आपको मैं बताने जा रहा हूं कि आखिर कोटक महिंद्रा बैंक पर क्या कार्रवाई हुई, क्या आपको घबराने की ज़रूरत है, क्या आपको डरने की ज़रूरत है, कोटक महिंद्रा बैंक के जितने भी खाता धारक उन पर क्या असर पड़ेगा, उनको डरना है या नहीं डरना है, सारी समस्याओं पर चर्चा करने जा रहा हूं। बहुत कम समय लूंगा, पूरे वीडियो में आप बने रहेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे। देखिए दोस्तों, आपको बता दो कि कोटक महिंद्रा बैंक सन 2022 और 2023 के आईटी जांच में कुछ गड़बड़ियां पाई गई, इसीलिए आरबीआई ने कार्रवाई की। अब क्या गड़बड़ियां पाई गई, इस पर दो साल से कोटक महिंद्रा बैंक पे आरबीआई का नज़र था। बहुत सारे चीज़ें हैं जो गाइडलाइन के हिसाब से नहीं हो रहा था। जैसे आपको बता दूं कि कोटक महिंद्रा बैंक ऑनलाइन खाता खोल रहा था। आपने देखा होगा, चाहे सुना होगा या फिर बहुत लोग खुलवाए भी होंगे कि आप घर बैठे पाँच से दस मिनट में आप अपना खाता घर बैठे खुद से खोल सकते थे, केवाईसी खुद से कर सकते थे, सारा कुछ खुद से होता था, आपको ब्रांच जाने की आवश्यकता नहीं होती थी। और ऐसा खाता इतना तेज़ी से खुलने लगा कि जिसे आवश्यकता नहीं भी होता था वो लोग भी खाता खुलवाने लगे। इसमें भी आरबीआई को बहुत सारा डाउट है, बहुत सारा शक है इसमें भी कि गड़बड़ी पाई जा सकती है। तो इसके अलावा आपको बता दूं, क्रेडिट कार्ड जो जारी किया जाता था उसका भी तरीका आरबीआई को पसंद नहीं आया। तो ये सबको लेकर फिलहाल रोक लगा दिया गया है, जांच हो रही है और कोटक महिंद्रा बैंक को कहा गया है कि अब से अब से आप कोई भी खाता नहीं खोलेंगे। ये आपने सुना होगा कि अब से, लेकिन कौन सा खाता, कि ऑनलाइन खाता नहीं खोल सकते। ऑनलाइन किसी प्रकार का खाता कोटक महिंद्रा बैंक का फिलहाल बंद रहेगा जब तक कि आरबीआई का अगला आदेश ना आ जाए। दूसरा क्या है, Kotak Mahindra bank credit card जारी नहीं कर सकता है। अभी फिलहाल क्रेडिट कार्ड पर भी बैन लगा दिया गया है, रोक लगा दिया गया है कि क्रेडिट कार्ड किसी प्रकार का जारी नहीं कर सकता। अब पुराने खाता धारक है, उनको डर यह है कि मेरा खाता का क्या होगा, मेरा क्रेडिट कार्ड का क्या होगा। तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि आरबीआई कार्रवाई अभी से स्टार्ट की है 25 अप्रैल से, लेकिन उससे पहले जितने भी क्रेडिट कार्ड जारी हो चुके हैं या फिर जितने अकाउंट खुल चुके हैं, चाहे कोई भी अकाउंट हो ऑनलाइन चाहे किसी भी प्रकार का, उस पर किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। जो कोटक महिंद्रा बैंक के खाता धारक है उन्हें किसी प्रकार से घबराने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, किसी प्रकार से डरने की जरूरत नहीं है। बैंक कोई दिवालिया नहीं हुआ है, बैंक कोई डूबा नहीं है, बैंक कोई भागा नहीं है, या फिर बैंक कोई कर्ज में बहुत ज़्यादा नहीं है, या फिर बैंक की स्थिति खराब नहीं हुई है। यह सिर्फ कुछ कारण है जिसके वजह से जांच किया जा रहा है और वो कस्टमर के फायदे के लिए किया जा रहा है। आरबीआई अगर सही से इसका जांच पड़ताल कर रही है, ये गाइडलाइन को फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है, इस पर अगर आरबीआई नज़र रख रही है तो ये कस्टमर के लिए तो अच्छी बात है कि आरबीआई के गाइडलाइन पर काम बैंक कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो आरबीआई खुद देख रहा है, आरबीआई वहां पे रोक लगाकर खुद इसका छानबीन कर रहा है, तो यह कस्टमर के लिए तो बहुत अच्छी बात है। आरबीआई को कुछ शक है तो इसका जांच पड़ताल हो जाए तो कस्टमर को भी पता चल जाएगा कि क्या कोटक महिंद्रा बैंक कोई गड़बड़ी सही में कर रही थी या नहीं कर रही थी। तो ये जांच का विषय है, जांच हो रहा है। ये नहीं कि आरोप लगने का मतलब ये नहीं होता है या फिर जांच होने का मतलब ये नहीं होता है कि बैंक गलत ही पाया जाए, हो सकता है सब कुछ सही हो। तो पुराने जितने भी खाता धारक है, पुराने जितने भी क्रेडिट कार्ड धारी है, डेबिट कार्ड धारी है, किसी प्रकार का किसी तरह से इन्वेस्ट आपने कर रखा है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, कोई परेशानी आने वाली नहीं है, आप पर किसी प्रकार का कोई खतरा नहीं है। जब आरबीआई इतनी छोटी बातों के लेकर कि IT match नहीं किया, तो इतनी छोटी बातों के लेकर अगर बैंक में कार्रवाई कर सकती है तो आप समझ लीजिए कि आपका पैसा कितना सेफ है, वहाँ पर कितना सुरक्षित है, कितना नज़र रखा जा रहा है आपके पैसे पर। आपके पैसे का कुछ होने वाला नहीं है क्योंकि आरबीआई खुद नज़र रख रही है उस पर, और इसीलिए तो जांच किया जा रहा है ताकि किसी भी कस्टमर के पैसे के साथ, किसी भी ग्राहक के पैसे के साथ, कोई भी खाता धारक के पैसे के साथ किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी नहीं हो या फिर गलत तरीके से क्रेडिट कार्ड हो, डेबिट कार्ड हो या फिर खाता किसी को जारी नहीं किया जाए ताकि कोई इसका गलत इस्तेमाल कर सके। और एक बात और बता दूं, आपके सुरक्षा के लिए बहुत अच्छी बात है कि आरबीआई इसके साथ साथ बहुत चीज, सारी चीज़ों की जांच कर रही है। जैसे डेटा सुरक्षा का भी जांच हो रहा है कि आपका डेटा सुरक्षित है कि नहीं इस बैंक पर। अब देखिए, कोई एक चीज़ गलती अगर पकड़ा जाता है किसी का तो उसकी सारी चीज़ों की जांच होती है। तो इसी प्रकार से इसमें यह भी देखा जा रहा है कि आपका डाटा सुरक्षित है कि नहीं उस बैंक में। और कठोर जो उसका नियम है, जो पैसा वसूली का कठोर नियम है, जैसे कि चार्जेस देखते होंगे तरह तरह के चार्ज लगाए जाते हैं, तो कोटक महिंद्रा बैंक का पाया गया कि चार्जेस सबसे अधिक बाकी बैंकों के तुलना में अधिक चार्जेस लिया जाता है। तो इस पर भी जांच किया जा रहा है कि क्या सच्चाई है क्या गलत है, तो इसकी भी जांच होगी। बहुत सारी चीज़ों की जांच, जांच होगी जिस पर आरबीआई को डाउट होगा, कुछ कमी है, वो सारी चीज़ों की जांच होगी। इसमें सारे चीज़ों में सिर्फ कस्टमर के लिए ही किया जा रहा है, ग्राहकों के लिए किया जा रहा है, जमाकर्ताओं के लिए ही किया जा रहा है, लेकिन आपके पैसे पर किसी प्रकार का कोई खतरा नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, पैसा डूबने वाला नहीं है, डूबने नहीं जा रहा है। आरबीआई की तरफ से सिर्फ क्रेडिट कार्ड जारी न करने के लिए और ऑनलाइन नया खाता न खोलने के लिए बस इतना के लिए रोक लगाया गया है, बाकी जैसे चल रहा है वैसा चलता रहेगा। वैसे भी मैंने पहले भी बताया आपको कि दो सालों से दो सालों से आरबीआई का नज़र कोटक महिंद्रा बैंक पे था और दो साल का उसका फाइल जांच करने के बाद पता चला है कि गड़बड़ियां हो रही है। अगर आरबीआई को इस चीज़ की चिंता नहीं होती, आपके पैसे की चिंता नहीं होती, कस्टमर की चिंता नहीं होती, तो हो सकता था कि आराम से कार्रवाई होता या फिर उसको समझा के फिर कुछ सही करवा दिया जाता, लेकिन उसको कठोरतम तरीके से जांच किया जा रहा है। मतलब कि आपके पैसे के, आपके सुरक्षा का जिम्मेदारी आरबीआई के पास है और आरबीआई अपना फर्ज निभा रहा है। दोस्तों, बैंक से संबंधित जो भी जानकारी आती है, बैंक हो गया, इंश्योरेंस हो गया, फाइनेंस हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया, पोस्ट ऑफिस हो गया, इस तरह के कोई भी नॉलेज आता है, अपडेट आता है, अवेयरनेस के लिए जो कोई गलत न्यूज़ आपको मिलती है कि आपको समझ में नहीं आता है, आप घबरा जाते हैं, डर जाते हैं, किसी चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं। इसी प्रकार से ये कोटक महिंद्रा के बारे में बहुत सारे लोगों में गलतफहमियां फैलती जा रही है। मैंने भी कई लोगों से सुना है कि ये बैंक बंद होने वाला है, डूबने वाला है, भागने वाला है, ऐसे ऐसे न्यूज़ आया है, लेकिन पूरी बात लोग नहीं समझ पाते। तो ये अवेयर करने के लिए, जानकारी देने के लिए मैं ये वीडियो बनाया हूँ, आपको बताया हूँ कि ऐसी ऐसी बात है, क्या बात है, आप समझ गए होंगे। बहुत आसान भाषा में मैंने कम शब्दों में बताने का प्रयास किया हूँ। इसी तरह आपके मन में किसी बैंक को लेकर, इंश्योरेंस कंपनी हो गया, फाइनेंस, इन्वेस्टमेंट, पोस्ट ऑफिस, किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो, कुछ पूछना हो, कुछ जानना हो, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपके टॉपिक पर भी वीडियो जरूर बनाऊंगा, बिल्कुल आसान भाषा में, आपके भाषा में। आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं तो इसके लिए कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ, लेकिन सब्सक्राइबर अभी तक नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में बेल घंटी उसको भी दबा लीजिए। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए मुद्दे के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।